हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे the Sari shop written by Rupa Bajwa. Rupa Bajwa एक इंडियन राइटर है जो कि अमृतसर पंजाब में रहती है। The sari shop ये उनका फर्स्ट नॉवेल है और इसे twenty fourth Grierson Cavour award, Commonwealth award और साहित्य अकेडमी अवार्ड मिल चुका है। इस नॉवेल का setting जो है वो है अमृतसर पंजाब और इसका theme जो है वो है गैप बिटवीन द क्लासेस, मतलब कैपिटलिस्ट और वर्किंग क्लास के बीच में का गैप और स्ट्रगल हमें देखने को मिलता है। इस नॉवेल में जो इम्पोर्टेंट characters हैं उनके बारे में जान लेते हैं। भीमसेन, उसके बाद में है महाजन। भीमसेन एक Sari Shop का ओनर है। महाजन ये बहुत ही ट्रस्टवर्दी बंदा है जिसके हाथ में ये भीमसेन अपना शॉप पूरी तरीके से दे देता है। रामचंद्र, हरि, गोकुल, श्याम, राजेश और चंद्र, ये छह लोग जो है वो इस शॉप पे आ, काम करते हैं। अब इनसे हम एक एक करके मिलेंगे। सबसे पहले है रामचंद्र। ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर इस नॉवेल का। ये अनाथ हो जाता है जब उसकी उम्र लगभग छः साल होती है। इसके माता पिता की अनफॉर्चुनेटली एक एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है। उसके बाद में इसके अंकल इसके ध्यान रखते हैं। वो इसकी जो पिता की प्रॉपर्टी होती है वो हथिया लेते हैं चीटिंग करके। उसकी माँ की ज्वेलरी उसकी आंटी ले लेती है। तो रामचंद बेचारा बिना पैसों के रह जाता है। उसके चाचा उसे इस शॉप पे काम पे लगा देते हैं और बाद में वो एक रूम किराए पर लेकर बहुत ही अनफॉर्चुनेट लाइफ जीता रहता है। वो कभी भी अपनी लाइफ के साथ में सेटिस्फाइड नहीं रहता है। उसके पिता की इच्छा होती है कि वो एक अच्छे से इंग्लिश स्कूल में पढ़ाई करे, लेकिन वो सपना अधूरा रह जाता है। लेकिन रामचंद को इंग्लिश सीखने में बड़ा ही इंटरेस्ट होता है। उसके पास में एक डिक्शनरी भी होती है और कुछ दो इंग्लिश ग्रामर बुक्स भी होती है। हरी ये बहुत ही फ़नी बंदा है जो इस शॉप में काम करता है और ये यंगेस्ट है। गोकुल ये बहुत ही सिंसियर और ऑनेस्ट बंदा है। शॉप में का अगर कोई भी रिस्पॉन्सिबल काम है तो पहले गोकुल को ही दिया जाता है। श्याम, राजेश ये सीनियर वर्कर्स है इसी शॉप में काम करने वाले। चंदर ये एक अल्कोहलिक है, बहुत ही शांत स्वभाव का बंदा है। इसकी शादी हो चुकी है और ये अक्सर अब्सेंट रहता है, काम पर नहीं आता है। कमला ये चंद्र की बीवी है। ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट लेडी है, अल्कोहलिक वुमेन है, ये भी नशा करती है। ये बहुत ही पुअर फैमिली को बिलोंग करती है और ये इसके जो माता पिता रहते हैं, इसके माँ की डेथ हो जाती है। घर में कुछ एक्सीडेंट होता है जिसमें इसकी माँ की डेथ हो जाती है। इसके पिता की सेहत ख़राब रहती है और इसका एक भाई होता है जिसकी शादी हो जाती है, लेकिन उसकी भी आर्थिक जो हालत होती है वो ठीक नहीं होती, तो इसके पिता इसकी शादी फिक्स कर देते हैं कमला की और बहुत ही कम एज में कमला की शादी चंद्र से हो जाती है। इसके बाद में मिसेस सचदेव, ये एक इंग्लिश टीचर है जो कि अमृतसर के एक अच्छे खासे हाई स्कूल में काम करती है। मिसेस संधू, मिसेस गुप्ता और मिसेस भंडारी और कपूर फैमिली, ये सारे कैपिटलिस्ट जो सोसाइटी को है बिलोंग करते हैं, रिच पीपल है। उसमें से मिसेस संधू जो है वो मिसेस गुप्ता के आसपास में ही रहती है, उसका घर आसपास में, मतलब they are neighbours. Mrs Gupta के जो हस्बैंड है वो एक बिजनेसमैन है। उनके दो बेटे हैं, तरुण और पुनीत। तरुण बड़ा बेटा है और पुनीत छोटा बेटा है। तरुण की एंगेजमेंट डिसाइड होती है शिल्पा के साथ में, उन दोनों की शादी फिक्स होती है, जिसके लिए मिसेस गुप्ता जो है वो मिसेस संधू को लेकर इसी सारे शॉप में जाती है शॉपिंग करने के लिए। उन दोनों की शादी भी हो जाती है तरुण शिल्पा की, और शादी के तीन महीनों बाद में शिल्पा जो है वो प्रेग्नेंट रहती है। कपूर फैमिली, ये बहुत ही रिच फैमिली है। मिसेस रविंद्र, मिस्टर रविंद्र कपूर, इनकी दो बेटियां होती हैं, रीना और टीना। अब रीना जो है इसकी शादी होने वाली होती है, जो इस नॉवल में दिखाया गया है। वो एक नॉवेल लिखती है जिसमें का मेन कैरेक्टर जो होता है वो रामचंद्र के कैरेक्टर, रामचंद्र के कैरेक्टर के ऊपर बेस्ड होता है। उसके बाद में है एक प्राइम लोकेशन जो हमें बार बार इस नॉवल में देखने को मिलेगा, लखन्स ढाबा, जहाँ पर ये सारे वर्कर्स जो है सारे शॉप में के वो एक साथ मिलके डिनर करते हैं। तो ये हो गया इस नॉवेल का इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अब देखते हैं स्टोरी। तो इस नॉवेल की शुरुआत में दिखाया गया है कि रामचंद जो है वो उसे शॉप में जाने को लेट हो जाता है। वो आराम से उठता है, अपने रूम की खिड़की के बाहर उसे कुछ झगड़ा सुनाई देता है जिसकी आवाज़ से वो जागता है। वो उस झगड़े को देखने में ही एंगेज हो जाता है। एक दूध वाला होता है और रास्ते से चलने वाला एक राहगीर होता है, इन दोनों के बीच में शायद कुछ झगड़ा हो जाता है। उसे देखने में ही एंगेज हो जाता है, आराम आराम से ब्रश करता है। जब उसका घड़ी की तरफ ध्यान जाता है तो उसे समझ में आता है कि वो काफ़ी लेट हो चुका है। भागा दौड़ा वो दुकान में पहुंचता है जहाँ पर उसे महाजन से काफ़ी ज़्यादा डांट पड़ती है। इसके बाद में हरी जो है वो उसे एडवाइस करता है कि तुम एक सा एक कान से सुनकर दूसरे कान से छोड़ दिया करो, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। महाजन को तो आदत ही है, वो सब ये सब कुछ ऐसे बोलती ही रहता है। खैर इस शॉप में जो है चंद्र काफ़ी बार अब्सेंट रहता है। तो एक दिन महाजन जो है वो चंद्र वो रामचंद्र से कहता है कि तुम चंद्र के घर जाके देखो कि क्या हुआ है, मतलब वो क्यों अब्सेंट रहता है। तो जब रामचंद्र उसके घर पे जाता है एक दिन तो उसे पता चलता है इसकी बीवी के साथ में काफ़ी चंद्र जो है वो मारपीट करता है। अब एग्जैक्टली क्या हुआ होता है वो उसे आइडिया नहीं आता है, लेकिन घर में कुछ गड़बड़ी ही उसे आ, समझता है। खैर इसके बाद में एक दिन शॉप पे जो है कपूर फैमिली में शादी होने वाली होती है। तो अब ये बड़े लोग तो शॉप पर नहीं आते हैं, वो उनको घर पे ले जाके जो है वो कपड़े दिखाने पड़ते हैं, क्योंकि गोकुल जो कि बहुत ही सिंसियर और ऑनेस्ट बंदा होता है शॉप में का, वो बिजी होता है किसी और काम में। तो ये महाजन जो है ये रामचंद को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है। वो कहता है अब गोकुल क्योंकि एक्सपीरियंस होता है, ऐसे कस्टमर्स वीआईपी कस्टमर्स जनरली वही हैंडल करता है, तो वो रामचंद से कहता है कि वो ठीक से तैयार होकर जाए, अच्छे कपड़े पहने। तो जब रामचंद को ये पता चलता है कि उसे एक बड़ी सी फैमिली के यहाँ जाना है तो वो काफ़ी खुश हो जाता है, एक्साइटेड हो जाता है। वो इंग्लिश की दो ग्रामर बुक्स और एक डिक्शनरी ख़रीदता है सेकेंड हैंड। उसके बाद में अ पेयर ऑफ सॉक्स ख़रीदता है और लाइफ बॉय का एक बार भी ख़रीदता है ताकि वो ठीक से नहा धो के तैयार होके इस फैमिली के पास में जाए। जब ये रामचंद उस कपूर फैमिली के यहाँ जाता है जहाँ पर रीना की शादी होने वाली है, तो वो सबको कपड़े दिखाता है। रीना की माँ होती है, उसकी छोटी बहन टीना होती है, रविंद्र कपूर होते हैं, लेकिन ये सिर्फ रीना ही ऐसी होती है कि जिसका एटीट्यूड अच्छा होता है रामचंद की तरफ, बाकी इन सारे लोगों में काफ़ी एटीट्यूड होता है। तो ये रामचंद जो है काफ़ी खुश होता है क्योंकि उसे एक रिच फैमिली देखने को मिलती है करीब से। वहाँ पर रामचंद जो है वो कपड़े दिखाता है, उस तीन टाइम विजिट करता है उस फैमिली को। अब ये रीना जो है इसको काफ़ी क्लोजली देख रही होती है रामचंद को। एक बार शादी होने के बाद में वो इससे मिलने भी आती है। तो रामचंद को लगता है कि शायद वो इसे पसंद करने लगे, लेकिन एक्चुअली रीना को उसके कैरेक्टर पर बेस्ड एक नॉवल लिखना होता है और वो लिखती भी है और वो पब्लिश भी होता है। इसके बाद में रामचंद जो है वो एक दिन फिर से जब महाजन उसे चंद्र के घर भेजता है तो वो वहाँ पे कमला से मिलता है। कमला की हालत बहुत ख़राब होती है। कमला जो है वो नशे में डूबी रहती है और उसकी वजह ये होती है कि अब हमें थोड़ा सा बैक स्टोरी में जाना पड़ेगा कमला के। कमला, जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो एक पुअर फैमिली को बिलोंग करती है, उसकी शादी चंदर से होती है। अब चंदर जो है वो पहले इस Sari Shop में काम नहीं करता था, वो कहीं और काम करता था। तो उसका काम जो है वो अनफॉर्चुनेटली छूट जाता है, उसे सैलरी नहीं मिलती है और इधर कमला जो है वो प्रेग्नेंट हो जाती है। अब ये बात चंद्र को पता नहीं होती है, वो कहीं काम की तलाश में दूर गया रहता है और इधर कमला जो है वो अपनी प्रेगनेंसी की खुशी में रहती है और वो सब कुछ जो अपने दर्द होते हैं, पैसा नहीं है, उनकी शादी में जो अनबन बनी रहती है पैसे की वजह से, वो सारा भूल कर वो अपने आसपास के घरों में काम करना शुरू कर देती है और खुश रहती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली तीन महीने बाद में उसका मिसकैरेज हो जाता है। अब चंद्र घर पे नहीं होता तो वो एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाती है, वहाँ पर वो अपना मिसकैरेज करवाती है और मतलब सारा ट्रीटमेंट करवाती है और वहाँ उसे पता चलता है कि वो दोबारा कभी माँ नहीं बन पाएगी। वो बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाती है क्योंकि चंद्र रोज़ शराब पीता है, अब वो माँ नहीं बन सकती है। और इसी बीच में वो सोचती है कि अगर चंद्र अपने सारी चिंताओं को भुलाने के लिए शराब पी सकता है तो मैं क्यों नहीं पी सकती। तो वो भी एक दिन चंद्र की जो तकिया के नीचे रखी हुई शराब की बोतल होती है उसे उठाती है और पीती है और उसके बाद में वो शराब पीना शुरू कर देती है। वो कंप्लीट अल्कोहलिक बन जाती है। आसपास के सारे लोग उसे बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं। जब उसका मिसकैरेज होता है अनफॉर्चुनेटली तब उसके पिता की भी डेथ हो जाती है। इसके बाद में एक दिन कमला जो है, भंडारी जो है वो और इस गुप्ता, ये दोनों मिलकर एक कुछ एडवेंचर शुरू करते हैं जिसमें ये चंद्र जो है वो काम करता है और वो बंद हो जाने की वजह से उसे तीन महीने का ये लोग पेमेंट भी नहीं देते हैं। तो ये गुस्सा कमला में बहुत ज़्यादा छिपा होता है क्योंकि वहीं से उनकी शादी जो है वो बिगड़ना शुरू हो जाती है। तो इतने दिनों बाद में कमला जो है वो एक दिन मिसेस गुप्ता के घर के सामने जब वो शिल्पा के प्रेग्नेंट होने का सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं, तो तब ये वहाँ पर जाकर कमला जो है उन लोगों को काफ़ी गाली गलौज करती है, झगड़ा करती है। तो जिसके बाद में मिस्टर गुप्ता जो है वो पुलिस लोगों को बुलवाते हैं और कमला की कंप्लेंट करते हैं। तो दो पुलिस कांस्टेबल आकर कमला को उठाकर लेकर जाते हैं और वो उसका रेप करते कमला का। तो इसके बाद में कमला बहुत ही बुरी हालत में जो है वो वापस घर पे आती है और कमला जो है वो आगे से तकलीफ़ ना दे इसके लिए ये मिसेस मिस्टर गुप्ता के लोग आकर कमला को जो है जलाकर मार देते हैं। अब चंद्र उस टाइम पे घर पे नहीं होता है जब ये सब कुछ होता है। इधर रामचंद्र को जब पता चलता है कमला की, कमला से जब वो मिलने जाता है और उसे जब ये सारी स्टोरी पता चलती है कि कमला के साथ में रेप हुआ है, वो कमला की हेल्प करना चाहता है। वो कमला से पूछता भी कि क्या मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ, तो कमला उसे सारी स्टोरी बताती है और कहती है कि तुम मेरी क्या हेल्प करोगे। उस टाइम पर रामचंद्र सोचता है कि वो कुछ हेल्प करेगा, लेकिन वो कुछ हेल्प नहीं कर पाता। तभी उसे कमला के डेथ की जो है वो न्यूज़ पता चल जाती है, जिसके बाद में रामचंद्र जो है वो काफ़ी हिल जाता है। वो शॉप पे सारी जो गॉसिप चल रही होती है कमला को लेकर, काफ़ी जो लोग होते हैं वो कमला को ही क्रिटिसाइज़ कर रहे होते हैं कि ऐसी औरत नहीं होनी चाहिए, उसने शराब नहीं पीना चाहिए वगैरह वगैरह। रामचंद्र को क्योंकि उसकी एक्चुअल स्टोरी पता होती है, वो कहीं ना कहीं उसकी स्टोरी से अपने आप को रिलेट कर पाता है, तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है हरी और महाजन पे, क्योंकि ये दोनों मिलकर कमला का कहीं ना कहीं मजाक उड़ा रहे होते हैं और वो उन्हें उन पर चिल्लाता है, उनके साथ में मिसबिहेव करता है और वापस घर चला आता है। बारह दिनों तक वो अपने ही रूम में लॉक रहता है, इसी सदमे में रहता है, डिप्रेशन में चला जाता है, उसे कोई सुध-बुध नहीं रहती है बाहर की दुनिया की, और वो भी ड्रिंक करता है। इसके बाद में बारह दिन बाद जब वो वापस शॉप पे आता है तो वो महाजन से सॉरी कहता है और दोबारा अपना काम शुरू करता है, क्योंकि उसके पास में दूसरा ऑप्शन ही नहीं होता है। ये रामचंद्र जो है वो एक्चुअली कोशिश करता है कि जब मिसेस सचदेव, जो कि एक हाई स्कूल में टीचर होती है इंग्लिश की, उसे देखकर रामचंद्र को लगता है कि शायद उससे कुछ हेल्प मिल पाएगी, तो वो कमला की स्टोरी उसे बताता है। लेकिन जैसे ही वो ये सब कुछ मिसेस सचदेव को बताता है तो वो उसे फटकारती है और कहती है कि वो उससे कैसे डेयरिंग कर सकता है ये सब शेयर करने की। तो तब रामचंद्र को पता चलता है कि उसका इस सोसाइटी में कुछ नहीं हो सकता है। अब ये जो कमला है और रामचंद्र है, ये दोनों ही इस स्टोरी में के बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं, क्योंकि इस नॉवेल के थ्रू जहाँ कैपिटलिस्टिक और वर्किंग क्लास के बीच में हमें गैप देखने को मिलता है, कितना ज़्यादा दरार है और कितना ज़्यादा फ़र्क है दोनों की लाइफ में। ये कमला जो है, क्योंकि ये कैपिटलिस्टिक सोसाइटी क्या करती है, ऑप्रेस करती है गरीब लोगों को, तो ये कमला और रामचंद ये दो मेजर रिप्रेजेंटेटिव हैं वर्किंग क्लास के। लेकिन कमला जो है वो स्ट्रॉन्ग अपोज करती है इस कैपिटलिस्टिक सोसाइटी का, लेकिन रामचंद वो नहीं कर पाता है। दोनों में अपोज करने का एक फोर्स तो है, लेकिन कमला का जो है वो स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है।
अब जब वो अपोज करती है तो उसे क्रिटिसाइज़ किया जाता है। इवन चंद्र भी उसका साथ नहीं देता है, वो भी कमला को डांटता है कि उसने मिसेस गुप्ता के घर के बाहर जाकर ये सब क्यों किया, जिसकी वजह से चंद्र की परेशानियाँ जो वो बढ़ जाती है, उसे ऐसा लगता है। तो वो कमला को कहीं ना कहीं अनफॉर्चुनेट मानता है, अनलकी मानता है। लेकिन रामचंद्र जो है उसे भी गुस्सा आता है इस कैपिटलिस्टिक सोसाइटी पर, लेकिन वो अपोज नहीं कर पाता है खुल के। तो इस तरीके से इस नॉवल के थ्रू हमें कैपिटलिस्टिक और वर्किंग क्लास के बीच में एक बहुत बड़ा गैप देखने को मिलता है। So I hope you understood the novel. अगर समरी अच्छी लगी हो तो don't forget to subscribe to the channel and hit the like button.